अब हम पढ़ने जा रहे हैं ProductConcept. ProductConcept को फॉलो करने वाली कंपनीज का मानना यह है कि अगर हम प्रोडक्ट्स या सर्विसेज की क्वालिटीज को इंप्रूव कर देते हैं, क्वालिटीज बहुत अच्छी कर देते हैं, तो इसकी वजह से आप कस्टमर को अट्रैक्ट कर सकते हो। कंपनीज क्या कहती हैं कि अगर हम गुड्स और सर्विसेज की क्वालिटीज को बढ़ा देते हैं तो कस्टमर उस Product या सर्विसेज की तरफ अपने आप अट्रैक्ट होते हैं और उस गुड्स या सर्विस को बहुत आसानी से खरीद लेते हैं, हमको ज्यादा एफर्ट करने की जरूरत नहीं होती है। तो इसलिए ये कंपनीज क्या करती हैं, अपनी Marketing के जो एफर्ट हैं कहां पर लगा देती हैं, गुड्स और सर्विसेज की क्वालिटीज को इंप्रूव करने में, गुणवत्ता बढ़ाने में। क्वालिटी इंप्रूव करो, क्वालिटी इंप्रूव करो, क्वालिटी इंप्रूव करो। तो क्वालिटीज को इंप्रूव करने की वजह से ऐसी कंपनीज का मानना सिर्फ यही है कि कस्टमर अट्रैक्ट होते हैं गुड क्वालिटी को लेकर, कि जहां पर भी कस्टमर को लगेगा कि इस गुड्स या सर्विसेज के अंदर क्वालिटी बहुत अच्छी है, वो कस्टमर उस गुड्स या सर्विसेज को बहुत आसानी से खरीद लेगा। ऐसा इस कॉन्सेप्ट का मानना है। तो पर रियलिटी में क्या होता है, कस्टमर क्वालिटी तो देखता ही देखता है, क्वालिटी के साथ साथ कस्टमर उस Product का प्राइस भी देखता है और ये भी देखता है कि Product क्या इजीली अवेलेबल हो सकता है या नहीं। क्योंकि अगर आप क्वालिटीज को इंप्रूव करने के चक्कर में लगे रहते हो तो production कहीं ना कहीं आपका कम होगा, production कम होगा, Product की डिमांड ज्यादा है, Product आप इजीली अवेलेबल करा नहीं पा रहे, तो डेफिनेटली कस्टमर क्या करेगा, Product की डिमांड करेगा, Product उसको अवेलेबल नहीं होगा, थोड़े टाइम के वो के बाद वो थक हार जाता है और वो Product को खरीदना बंद ही कर देता है। मान लो आप Product एक दुकान वाले से मांगने के लिए गए, उस दुकानदार ने आपको 10 दिन तक Product अवेलेबल ही नहीं कराया, तो क्या करोगे आप? 11वें दिन तो आप दुकान पे जाओगे नहीं Product को खरीदने के लिए। तो इस कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग अब आगे क्या बात कही जा रही है कि जरूरी है कि कस्टमर क्वालिटी तो देखता ही देखता है, क्वालिटी के साथ साथ वो प्राइस भी देखेगा, क्योंकि क्वालिटी ज्यादा होगी तो क्या होगा, उस Product का प्राइस भी ज्यादा होगा। तो प्राइस भी देखता है एक कस्टमर और उस Product का अवेलेबल होना भी देखता है कि वो इजीली अवेलेबल है या नहीं है। तो इसलिए इस कॉन्सेप्ट की ये ड्रॉबैक है कि क्वालिटी के जैसे इंप्रूव होता है प्राइस भी इंप्रूव हो जाता है, क्वालिटी बढ़ेगी प्राइस भी उस Product का बढ़ जाएगा। इस वजह से कस्टमर का बजट कहीं ना कहीं बिगड़ सकता है और वो Product हो सकता है कि ना खरीदे। तो मतलब क्वालिटी को इंप्रूव करना सिर्फ एक अकेला रास्ता नहीं है, क्योंकि क्वालिटीज के इंप्रूव होने के साथ साथ Product का प्राइस ज्यादा हो जाता है। अगर Product का प्राइस ज्यादा होगा तो कस्टमर्स का बजट बिगड़ जाएगा। मतलब क्वालिटीज को इंप्रूव करना ही हमारा एक अकेला रास्ता नहीं है, क्वालिटी को इंप्रूव करने करने से ही हमारा काम नहीं चल सकता। मतलब क्वालिटी को इंप्रूव करने से ही हमारी Marketing सक्सेस हो जाएगी हम नहीं कह सकते, क्योंकि क्वालिटी के साथ साथ हमको कहीं ना कहीं प्राइस भी देखना पड़ता है। प्राइस सही होना चाहिए, Product इजीली अवेलेबल होना चाहिए, डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम हमारा अच्छा होना चाहिए, production लार्ज स्केल पे होना चाहिए। बहुत सारी बातें हैं जो ProductConcept के अंदर नहीं देखी जाती। इन पांचों कॉन्सेप्ट्स की वीडियोस के लिंक मैंने आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं। आप पांचों के पांचों कॉन्सेप्ट्स बहुत अच्छे से डिटेल में study कर सकते हैं।